वीडियो ना बहुत ही स्पेशली होने वाला है, क्योंकि इसमें मैं बताने वाला जीवन परिचय कैसे लिखेंगे। आपको पाँच नंबर चाहिए ना, पाँच नंबर चाहिए तो यार वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि पाँच नंबर का जीवन परिचय आता है और आप सोचते हैं कि यार पाँच नंबर का जीवन परिचय हम याद कर लेंगे, लेकिन हमें लिखना कैसे ये मालूम नहीं होता। और जो पाँच नंबर होता है हम लोग दो नंबर जीवन परिचय में पाते हैं और फेल हो जाते हैं। तो भाई ये पाँच नंबर अगर पक्का करना है ना तो आपको वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि जीवन परिचय मैंने यहाँ पे अच्छे तरीके से बोर्ड की कॉपी में किस प्रकार से लिखना है सारा सारा यहाँ पे देखिए उल्लेख किया हुआ हूँ। कॉपी भरने का भी नंबर मिलता है, याद रखिएगा, और कॉपी कैसे भरनी है भाई साहब उसका भी दिया हूँ, नंबर नहीं कटने वाला, टेंशन मत लीजिए, ठीक है ना यार। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को यार सब्सक्राइब कर लीजिए यार प्लीज़ यार, आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है। अब चैनल को किस लिए सब्सक्राइब करना है, क्योंकि आपका हिंदी का पेपर है और हिंदी के पेपर में आपको तोड़ के नंबर लेके आना है, फोड़ के कुछ भी हो जाए। बहुत सिंपल सा ट्रिक, साधारण सा तरीका आपको मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से, इसलिए यार प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो जो क्लास ट्वेल्थ हिंदी वाले होते हैं, टेंथ हिंदी वाले होते हैं, उनका साहित्यिक परिचय लिखने के लिए देता है। देखिए बोर्ड ने बताया है, जो उनके द्वारा सुबह ही मैं आ, बताया था कि उन्होंने कुछ टिप्स बताया है कि जीवन परिचय कैसे लिखेंगे, उस पर मैं वीडियो लेके आ लेकर आऊँगा। लेकिन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप बोर्ड कॉपी पर जीवन परिचय किस प्रकार से लिखेंगे, क्योंकि लिखने का नंबर मिलता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी जीवन परिचय आता रहे, क्योंकि आप दो तीन जीवन परिचय याद करके आ जाते हैं, जो भी जीवन परिचय आता रहेगा आप वो जीवन परिचय उठा लीजिएगा। उस जीवन परिचय को उठाने के बाद क्या करेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या डालेंगे बाकायदे एकदम। प्रश्नोत्तर संख्या पाँच है तो प्रश्नोत्तर संख्या पाँच आपको सजाने का मन है तो यार दो लाइन खींच कर नीचे डालिए और बगल में एक ब्रैकेट डाल दीजिए मस्त वाला एकदम, बस और कुछ नहीं करना अगर आपको सजाना है तो। फिर अपने लेफ्ट साइड की ओर आप देखेंगे तो आप लाइन खींच दीजिएगा, बोर्ड की कॉपी में खींच दिए। उसके बाद कॉपी भरना है तो एक काम करिएगा, आप इसको भी उतार सकते हैं। अगर कॉपी भरना है तो नंबर कटने वाला नहीं है। अगर आपको ये लग रहा है कि सर हमारा नंबर कट जाएगा ऐसे लिख देंगे तो नंबर नहीं कटेगा। अगर आपको कॉपी भरने का मन है, लग रहा है नहीं सर हम बी सी डी कॉपी भरेंगे, तो आप पेपर भी उतारिए, उत्तर भी लिखिए, कोई दिक्कत नहीं, आप लिख सकते हैं इस प्रकार से भी, ठीक है ना, आपका नंबर कटने वाला नहीं है। फिर आप जिसका जीवन परिचय लिख रहे हैं आप उनका जीवन परिचय लिख दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए उत्तर, अगर प्रश्नोत्तर संख्या डाल के डायरेक्ट जीवन परिचय लिखना स्टार्ट करेंगे प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का या साहित्यिक परिचय लिखेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू होने वाली नहीं है, ये मत सोचिएगा। अब देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, क्योंकि इनका साहित्यिक परिचय लिखना है तो साहित्यिक परिचय लिखना है तो आपको क्या करना है कि जीवन परिचय लिख देना है, उसके बाद साहित्यिक परिचय, उसके बाद इनकी प्रमुख कृतियाँ लिख देना है और 80 शब्दों में लिखना है। ऐसा नहीं कि 80 शब्द है तो भाई साहब आप 200 शब्द में लिख दीजिए। अगर कॉपी भरने का मन है तो आप भर दीजिए, नहीं तो अगर 80 शब्द पूछा है तो आप 80 शब्द भी लिख देंगे, तब भी आपको एग्जाम नंबर पूरा दे देगा। तो यहाँ पे जीवन परिचय लिखेंगे, साहित्यिक परिचय लिखेंगे, जो भी रहेगा आप लिख लिख सकते हैं यहाँ पे। लेकिन इसमें आपको प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी, फिर जीवन परिचय, उसके बाद साहित्यिक परिचय भी मैं आपको बताऊंगा कैसे लिखना है। प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का जन्म आंध्र प्रदेश में सन 1919 ईस्वी में हुआ था। कैसे लिखेंगे? सबसे पहले इनके जन्म को लिखना है। प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का जन्म आंध्र प्रदेश में सन 1919 ईस्वी में हुआ था। प्रारंभिक शिक्षा यद्यपि संस्कृति और तेलुगु में हुई। बात समझिएगा, इसका मतलब ये है कि जो प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी थे, इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा हुई थी वो संस्कृति और तेलुगु में हुई थी, लेकिन ये हिंदी के प्रकांड विद्वान थे। मतलब आप समझिएगा, आपको पढ़ाया जा रहा है इंग्लिश और आपको बहुत ज़्यादा आता है हिंदी, तो कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं कि आप स्मार्ट हैं। स्मार्ट होने से यह अभिप्राय है कि इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा, मतलब ये जब छोटे बच्चे थे तो इनके संस्कृत और तेलुगु पढ़ा गया, लेकिन ये किसके विद्वान थे? ये थे हिंदी की। तीस वर्षों से भी अधिक समय तक आंध्र विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष रहे। ये वहाँ के स्नातकोत्तर अध्ययन एवं अनुसंधान विभाग के अध्यक्ष एवं प्रोफेसर के पद पर भी रह चुके थे। कौन रह चुके थे? प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। तो इनका जीवन परिचय हेडिंग डाल के ऐसे लिखेंगे, ठीक है ना, इतना हो गया। उसके बाद ये वहाँ के स्नातकोत्तर अध्ययन एवं प्रोफेसर भी रहे। इनके निर्देशक में हिंदी और तेलुगु साहित्यों के विविध पक्षों के तुलनात्मक अध्ययन पर पर्याप्त शोध कार्य भी हुए हैं। और सन 2005 में उनका सर्व स्वर्गवास हो गया। किसका हो भैया? स्वर्गवास, यानी कि इनकी मृत्यु किसकी हो गई? प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की मृत्यु हो गई। कब हो गई? सन 2005 में। अब इनके प्रमुख साहित्यिक योगदान, अब देखिए वहां पे जीवन परिचय और आपके यूपी बोर्ड एग्जाम class 12th की हिंदी में आएगा साहित्यिक योगदान लिखने के लिए साहित्यिक परिचय। तो यहाँ पे लिखा गया साहित्यिक योगदान, इस प्रकार से आप लिखेंगे तो आपको नंबर मिलेंगे। जीवन परिचय पे आपको एग्जामिनर एक नंबर दे दिया, इस पे दो नंबर दे दिया, इस पे तो दो नंबर मिलेगा ही, क्योंकि साहित्यिक परिचय पे आपको तीन नंबर का अंक मिलता है और उनकी प्रमुख रचनाएं लिखने पे आपको दो नंबर मिलता है, ठीक है ना। तो साहित्यिक परिचय अब कैसे लिखेंगे? प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी ने दक्षिण भारत की चारों भाषाओं तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम मलयालम मलया मलयालम इस प्रकार से लिखें, ठीक है ना।
मलयालम तथा उनके साहित्य का इतिहास प्रस्तुत करते हुए उनकी आधुनिक गतिविधियों का सूक्ष्म विवेचना प्रस्तुत किया है। तो ये क्या हो गया, इनका साहित्यिक परिचय हो गया। आपको इस प्रकार से साहित्यिक परिचय लिखना है। किसका लिखना है? प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का। आप जिसका भी जीवन परिचय लिख लिख रहे हैं उनका आपको इसी प्रकार से लिखना है। बढ़िया ब्लैक पेन से यार ब्लू पेन का यूज करते हुए। इससे क्या होता है ना, एग्जामिनर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ता है और एग्जामिनर को लगता है कि हाँ यार बच्चे को तो सहूर है लिखने का, और उन नंबर उठाई के दे देते हैं आपको, ठीक है ना। अब इनकी प्रमुख रचनाएं आपको कैसे लिखना है, यहाँ पे डाल देना है रचनाएं, और यहाँ पे इनके बारे में कुछ लिख सकते हैं कि कितने ग्रंथ थे और फिर उनको यहाँ पे लिख सकते हैं। तो अब तक प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी के आठ ग्रंथ प्रकाशित हो चुकी हैं। अभी तक जो प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं इनके कितने ग्रंथ प्रकाशित हुए हैं, तो टोटल आप इनके आठ ग्रंथ हुए हैं। कौन कौन से आठ ग्रंथ? साहित्य और समाज, मेरे विचार, हिंदी और तेलुगु एक तुलनात्मक अध्ययन, हिंदी और तेलुगु एक तुलनात्मक अध्ययन, और दक्षिण की भाषाएं और उनका साहित्य, वैचारिकी, शोध और बोध, तेलुगु वारुल ग्रंथ और लैंग्वेज प्रॉब्लम इन इंडिया, जो कि एक संपादित अंग्रेजी ग्रंथ है। मैं उसको यहाँ पे नहीं लिखवाया हूँ, लेकिन मैं उसको बता दे रहा हूँ कौन सी है, लैंग्वेज प्रॉब्लम इन इंडिया, यानी कि बहुत ही भाषाओं में प्रॉब्लम होती है, ठीक है ना, कहाँ पर, इंडिया में। तो आपको इसी प्रकार से जीवन परिचय लिखना है। अगर आप इस प्रकार से जीवन परिचय लिखते हैं तो ये समझ लीजिए कि आप क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी में भाई साहब जो जीवन परिचय में पाँच में पाँच अंक पूरा स्कोर करके आएंगे। इसकी गारंटी मेरी है, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूं आपको, ठीक है ना। आपको इसी प्रकार से इनका जीवन परिचय लिख के आना है। यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर कर लें। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।